ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीमना सित्र जोनो व्यो मा परोयत किमा वरेवह कुह कस्य शरमन्नम भा किमा सित गहनम गवेरं स्रिष्की से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहां किसने धका था उस पल को अगम अतल जल भी कहां था किमाका था बेद्सक्वार कैन्स करने झां किता था थानkg स्विश्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्से आकाश में रहता सदा अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता गांधी जी के नेत्रित्व में राष्टे आंदोलन का सबसे एहम पहलू था औरतों का योगदान हजारों की तादाद में घरों की चार दीवारियां लांग कर और समाजिक सरगर्मियों से नावाकिफ होते हुए भी वो आंदोलन के बीचों बीच कूट बढ़ी विलायती कपड़े की दुकानों और शराब के ठेकों की पिकटिंग पर तो उन्होंने ही अधिकार जमा लिया शहरों में औरतों ने बड़े बड़े जुलूस निकाले और वो देखते देखते मर्दों से भी ज्यादा द्रिर होती गई अक्सर अपने सूबों और इलाकों में वो कॉंग्रेस डिक्टेटर यानी संचालक बन गई गन्गमा तुझे फूरा याद है ना तो अपने साइज गाड़े रखी थे जान तक मेरे को याद में यह इंच गाड़ी थी तेरे को जल्दे तो तुझा मैं कोदले आइसा कैसा? मुझे कहानी नहीं सुनने का है क्या? मैं थुड़ी देर रुख जाता हूँ तो आगे बता क्या हुआ फिर उसके बाद गाउं में कांग्रेस की पंचाइद बनी पर उसी दिन शाम को पुलेस वाले आए और मुर्थी अपा को पकड़ के ले गए अब ये बाद तो पहले जो बोली थी ना? हाँ, मगर उसके बाद रोज रंग अमा अकबार लेके बढ़ते और हमको बताते कि क्या कुछ हो रहा करके एक दिन अकबार में छपा कि मुर्थी अपा अपने बचाओं के वास्ते वखिल रखने को मना कर दिया क्यो? जैषक रह दंजा में ऐसे कायकु हो ना गोरे लोगां अपने इस लोगो की तरफ रहते युकायकु करते सरकार क्या यू लोगों के वास्तेको है वो तो फुलिस की तरफ ही जे खुब बहुद खुब यही सब तुमारा गांधी तुमें शिखा रहा है अच्छा है, बहुत अच्छा, तुम क्या तो भी बोलो भट जी, तुम किन के तराफ हमको सब मालूम, बेवकूफ लड़के, कल को अंग्रेज लोगा चले जाएंगे, तो क्या राम राज आएगा, उसके बदले में रावन राज आएंगा, अंग्रेज लोगा आने से पहले क क्या था मालूम तेरे को, प्रस्टाचार, अराजकता, घमन, घूस, यही सब, कल को अंग्रेज लोगा चले जाएंगे, जैसे तुम जैसे अनपड़ लोग बोलते हैं, तो क्या होएंगा मालूम, ना रहेंगे बोम्मान, न अचूत, न शूद्र, न वैश्य, हमारा सनातन मत्टी में मिल जाएंगा, भट जी, हमें मालूम आप स्वामी के आदमी बोलके, बिल्कुल मैं हूँ, और गर्व से कहता हूँ, तो सरकार वाले स्वामी को 1200 एकड़ पानी का खेट दिये न, कौन, कौन बोला, यहां आखवार में लिखा है, ओ स्वामी जी को कोई राजदक मिशना देंगे, तो वो क्या इंकार करेंगे, इसलिए स्वामी सरकार का आदमी हुआ ना, स्वामी जी न उस सरकार के हैं, न इस सरकार की तरफ है, जो हमारे धरम का आदर करते हैं, स्वामी जी उसके तरफ है, ये तुमारे गांदी गिंदी जैसे लोगा, अरे उनको तो ग तो अब फूट गया, अब उनकी तरफदारी करो नको, ये मूर्ती जैसे लोगां ये सब बाते फैलाते हैं, उनके जैसे लोगां के वास्ते सही जगे जेल में छहें, महीं चरेने दे, बोलके भगवान के आगे प्रार्पना करूंगा, अच्छा मूर्क, कुछ भी बोलो, स्वामी की पहुँच दूर तलक है, उन्हें मूर्ती की बुरी हालत करवा सकता, फिर भी मूर्ती को वकील नको काते? मैं शहर जाकू, अपने रिष्टेदार सीता रामू से मिलती हूँ, उन्हें भी वकील है, हमारी मदद कर सकींगा, तो शहर को अकेली जाती क्या, हाओ, जाके उसी के पास रहोंगी, और जैसा तो भी हुआ मूर्ती की मदद करूँगी, हाओ, हमारे गाउं से कोई तो भी ग बहुत काम पड़ा है नमस्कार मा देवी मा देवी मा केंचम मा कैसे बखन मैं तेरी महिमा देवी मा देवी मा केंचम मा सास की आँखे जलता पलीता, भूकी बहू का पेट है रीता नहीं सुपारी पत्थर बनती, कौरी घर्बन धारन करती रंग गई धरती लाल है मा ओ लाल सुर तुने मारा है मा देवी मा देवी मा केंचम मा बामन पुरो हिज्यो भिंडी समाई बने जो भट तो खदू हो जाए भट ने पकड़ी काशिकी राव, पेत में उसके ना सो ना समाई बट चला है काशिकी राव, भूकी बहु है रिति की रिति कभी सुपारी क्या पत्थर बनती कभी सुपाली क्या पत्थर बनती देवी मा देवी मा के चम्मा लाल असुर तुने मा राहे मा देवी मा देवी मा के चम्मा देवी मा देवी मा के चम्मा उसके बाद रंगम मा कारवार से वापस आ गए बाद में मालूम हुआ के गोरा जैच मूर्थी अप्पा को तीन मैने की सकत सजा दिये उस दिन पूरे गाउं में जैसे कोई मौत हो गई हो सन्नाटा चा गया कोई अपने घर से निकला हम सब उपवास किये थे उस दिन बांज बेवा शहर से लौट आई क्या अब तो उने अपने मर्द दोस्तों के साथ खुले आम रहने लगी कते तो खुद अपना मूँ देख वेंगम मा जाके नाले में ढूपके मर अपना याओ ऐसा नहीं बुलना उने जब भी देखो तुमको नामा रखती तुम क्या को चुप रहती बोलने वाले का मूँ आप इच कड़वा होता बुलने दे उसे अब मेरी बात ध्यान से सुनो जो कुछ मैं शहर में देखी हूँ वैसे ही सब कुछ यहां भी होना हम सोब मिलकर एक होना शीज सीखना ताके जब भी गांदी जी इशारा दिये हम लड़ाई के लिए तैयार रहना पर यह सोब काम तो मरद लोगों का है रंगमा कारवार में ओरतों की टोलियां जवान जवान लड़कियां बेवाएं सुहाग ने सोब मिलकर एक जुट होकर स्वयम सेविकाय बन गई है उनको लोग वालेंटियर बोलते वो लोगां पुलीस के वैसा कसरत करते और जब कभी भी मीटिंग हुई न वो ही सब कुछ संबालते लेकिन रंगमा कुछ कामा तो मरद लोगों के वास्तिश होते औरतां उनमें दखल नहीं दे सकते न यह इस तो गलत बात है गांधी जी बोलते औरतों को आगे बढ़ना मरद से कंदे से कंधा मिला कर चलना रानी लक्ष्मी भाई का नाम सुनी है न तू? हो हो राशपूत की जैसा गुड सवारी करती थी अपने लशकर के साथ ब्रिटिश सरका के खिलाफ लड़ी उन्हें उनको नाकों से चने चववा दी और लड़ाई के मैदान में लड़ते लड़ते अपनी जान दे दी पहादूरी में किसी मरद से कम नहीं थी उन्हें आज भी बहुत सारी औरता अपने देश के लिए लड़ाई लड़ें जैसा के सरोजनी नाइडव अम्मा, आनी बसंत अम्मा, कमला देवी अम्मा एक से एक बहादूर और हम लोगों को देखो बस अपनो जाडू और चुला फुकनी लेकर बैठे हैं हम लोगों को भी अपनी स्वयम सेविका की एक शाखा बनानी चाहिए रंगमा ठीक बोल रहा है, हम सब लोग तुमारे साथ रंगमा हो रंगमा, हो अच्छी बात है, कल सेच शुरू करते घर का काम काज निप्टाने के बाद हम कवायत करेंगे और अपनी शाखा का नाम रखेंगे सेविका संग सेविका संग आगे बढ़ एक हात की दूरी ले बाओ हाथ सिधा कर वेश्रम आप बताओ, अगर पोलीस वाला तुम कु मारा तो क्या करेंगे तुम वापस मारूंगी माती मेले को और बड़े खान होगा तो जरूर इच नहीं तुम ऐसा नहीं करेंगे इत्ते दिन से क्या सीख रहें तुम लोग अगर पोलीस वाला तुम पर लाथी भी बरसाया तो तुम हीलेंगे नहीं वहीं जम के खड़ रहेंगे वैसा कैसे हो सकता है रंगमा मैं तो चीक मारूंगी नहीं तुम ऐसा नहीं करेंगे अब आखाम उचो आखाम उचो सोचो के तुम जुलूस के सामने हो सब लोगा यहीं देखो यहीं धियान दो सोच लो के तुम जुलूस के सामने हो और अचानक पुलीस हमला करती है सोच लो के मैं पुलीस हूँ और ये मेरी लाठी आई तुम्हारे सर पे बहुत हसी आरी बहुत हसी आरी रतना, आँख हम उचो नहीं, मैं खुलेच रखती हूँ ठीक है, तुमीटिंग में है और पुलीस अचानक हमला करती है ये लाठी आई सब लोगा एक सा नहीं कर सकते, रंगा मा ये बहुत मुश्किल है नहीं नजम मा, कुछ मुश्किल नहीं है अगर तुमारे दिल में अपने देश के वास्ते सची शद्दा है न तो लाठी भी मौम बन जाएंगी हाँ ए कावेरी, घर को आ क्या बत है तेरा मरद इसना गुसा का यू कर रहा मैं कवायत में आती, तो उसको पसंद नहीं क्या बत है नारायना इसको यहां नहीं आना कावेकू, तुम गांदी वाद छोड़ दिये मूर्ती जेल चला गया बोलके मैं गांदी वायतीच हूँ लेकिन मेरे को भूख के नहीं रहना मेरे को वकत पर खाना होना तुमको वकत पर खाना नहीं मिल रहा तो इसकी वज़ा सेवे का संग तो नहीं हो सकती हम सब लोगां तो घर का काम काज निपटने के बाद ही शया अभ्यास को आते वो सब मेरे को नहीं मालूम हर दिन मैं काम को जाता हूँ ठक के घर को आता हूँ तो मेरी जोरू को मेरा आराम देखना है ना यह बात तो तुम ठीक हीच बोल रहे है देखो बैनो अगर हम लोग समाज की सेवा के लिए निकले हैं न तो हमको सबसे पहले अपने घर का काम काज देखना पड़ीगा जा कावेरी तु घर जा रंगमा खाना कब का तैयार है यह सेविकासां के खिलाफ है तब ही जैसा बोलता तु घर जा ना रहना मैं भेशथियो उसको कःड़ो गवायद कतम होते ही च भेष छयो サAAAAAVDHÏन मूर्ती को छुटतारहुआ हूा मूर्ती को छुटतारहुआ हूा पेपर में इं देल्ध के बस को कंता पूरा भपीस आह हूरे हुने मूर्ती को छुटता रह रहुआ तो अभी से करें다면 сторон in पॉरह ब्शारी और रीया उत्यान कंद मालीक लगेशा पूरे रकी युक्राइवा के आरिक वाड़े जाए नग्याए वरा मासंदCreं कि अधकर बाशनद नगे estimate पटेल साफ, पटेल साफ, पटेल साफ, पुलिस की घाड़ी आई, क्या हुआ, पुलिस की घाड़ी आई, लगता मुर्ती को लाए उन्हे लोग, किदर, इदर तो नहीं आए, उन्हों दूसरे रास्ते से आए, रंगमा के घर कुगया, रंगमा के घर कुगया, रंगमा के घर चुको अंदर ने जा सकती तुम यह मेरा घर है मेरे को अंदर जाने का पूरा हाख है अरे जा कर रहे तुम लोगा इदर पुलीस आई इदर सब इनिस्पेक्सर साब आय बोलके तलाशी ले रही अरे इदर आओ भाईयो पुलीस बालोरो भीटिर साबने पूरिवा या किद् ни महत्मा गांधी को पुकारते है मंहत्मा गांदी की आप लोग मेयरभानी करके यहाँ चले से चले जाए शीर वहां जाय बंदल ते थे मूरती मूरती को नहीं छूड़ा ईज़ा पेकर सब्सूइस मात्मा गांदी के अभी क्या करें रंगामा? नहीं मालूम मूर्थी को कितने दिन के बाद छोड़ेंगे रंगे गोड़ा, तु मिच लेलो मूर्थी अपपा की जगा नहीं, रंगामा, मेरे कुवो सब नहीं आता तुमीच बनो, हमारी नेता हाँ से रंगमा हमारी नेता हा! अभी तुम लोग अपने अपने घर को जाओ कल देवाल पर आम ऍूने होएंगी हाँ यbow भाईयों और बेहनों, खबर आई है कि महात्मा गांधी अपने भहुत सारे स्वयम सेवकों के साथ साबर मती से यात्रा पर निकले हैं दांडी के लिए. दांडी पहुँचकर वो वहाँ के समंदर के पानी से नमक बनाएंगे. गांधी जी बोलते, समंदर का पानी अपना, नमक अपना. हम अपने इस नमक के लिए अंग्रेजी सरकार को टैक्स नहीं देंगे, उनके खिलाफ विरोध करेंगे. इसलिए हम सब लोगां एक मिनिट का मौन धरेंगे और गांधी जी को अपनी शक्ति भेजींगे. महात्मा गांधी की ज़ए! बंदे! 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 बैश्नव जन तो तेने कहिये जे पीड़ पराई जाने रे. बैश्नव जन तो तेने कहिये जे पीर पराई जाने रे. पर दुखे उपकार करे तो ए मन अभिमान न आने रे. वैश्नव जन तो तेने करिये जे तीर पणाई जाणे रे सकड लोक मा सहुने बंदे निंदा न करे के निरे वाच काच मन निश्चल राखे धन धन जन नी तेनी रे वैश्नव जन तो तेने करिये जे तीर पणाई जाणे रे मोह माया व्यापे नहीं जेने डढ़ वैराग जेना मन मारे राम नाम शूं ताली लागी सकड तीरत तेना तन मारे वैश्नव जन तो तेने करिये जे तीर पणाई जाणे रे महात्मा गрокंडी जिये महात्मा गंडी की जाए महात्मा गंडी की क्या ख़बर नमकांदूल् vient का वा हाँ पहले महात्मा प्रात्न किया उसके बाद दर्या किनारे यह जाकर मुठी नमक बनाए फिर सब्लोग नमक बनाए ओर घर घर जाकर बाते अब पुलीस को कुछ समझ निया है क्या करें, तो नमक की गाड़ी पर जाके तूट पड़े, पुलीस बोले, तुम लोग कानून तोड़े हो, तो वलेंटियर तोड़े, उसमें क्या, कानून तो महात्मा भी तोड़े, फिर पुलीस वलेंटियर पर तूट पड़े, उन्हें बहुत से लोगों को लेकर गिरफतार कर लिए, लेकिन हुआ क्या, और भी लोग आए, दर्याकू, अब पुलीस मार भी ना सके किसी को, क्या कूँकि वहां यात्रा देखने बहुत से गोरे लोगा भी आए थे, महात्मा के जैसे हम कभी आत्रा करते हैं, कारवार का अंग्रिस पंचार से हुकूम मिलते हैं, कब आएगा हुकूम, आप सब अंदोलन के लिए तयार हो, हाँ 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 हाँ, हम लोगा रोज सुबे कवाहत करती हैं, और अब पुलीस लाठी सर पे पढ़ने से भी नंजमा ची मात्मा गिरफ्तार हुए है, मात्मा घानी गिरफ्तार हुए है, आप सब लोग को पास करेंगे, कांग्रेस पंचायत आज शाम कूछ जमा होंगे, आगा को क्या करना बोल के ठत्वा करेंगी मेरा मन बोजा कुछ तो भी होने वाला है, मैं घर जाते हूँ, तु जाके बागी सब लोग को भी बोल उदर इस परशने को, हम लोगा पंचायत को फैचले का अंतजार करेंगे पंचायत बैठी भी है क्या फैचला हुआ, तुझे मालूम हो जाएगा, मुझे जल्दी कारवार जाना है हुकूम आया है के हम सब लोगा मतलब मरद, और बच्चे मिलकर सिवल ना फर्मानी आंदोलन शुरू करेंगे क्या होता वो बताती हूं हम इस सरकार को कौन सा भी टैक्स नहीं देंगे क्यूंके हम इस सरकार को अपनी सरकार मानते ही इच नहीं वो हमारे साथ कुछ भी कर ले, हमारी जमीन भी जबत कर ले तो हम टैक्स नहीं देंगे क्यूंके, क्यूंके सुनो मेरी बात यह सरकार हमारे पैसों के बिना चलिच नहीं सकते समझ गए? दूसरी बात यह कि सब औरता मिलकर दारू की दुकान पर धरना रखेंगे क्योंकि दारू ही वो चीज है जिससे गरीबों का शोशन होता तीसरी बात यह कि हम एक सामांतर सरकार बनाएंगे और उसके पटेल रहेंगे रंगेगोडा रंगेगोडा जनता के आदमी हमारे आदमी हम किसी भी दूसरे आदमी को न पटेल मानेंगे न उसको टैक्स देंगे लेकिन एक बात याद रखना हम मेंसे कोई भी हिंसा करींगा तो हम इस आंदोलन को छे महीने के वास्ते छोड़ देंगे, प्राइस चित करेंगे, क्यूंके हम हत्यारे सिपाही नहीं, अहिंसा के सैनानी बनेंगे, क्या तुम सब लोगा हमारे साथ हो? हाँ, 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 कोई भी मार काट नहीं करेंगा? नहीं करेंगे, बिना डरके आखिर तक लड़ींगा? लड़ींगा! ना तो कोई बोमन रहेगा, ना तो कोई चूत! क्यों बोलते हैं तुम्हात्मा गांधी की? जए! महात्मा गांधी की? जए! जुम्मे के दिन अंदोलन शुरू करेंगे एंदा बेंदा तेड़ बिडंगा पेड़ ताड़ का होता दूध ताड़ का ऐसा जैसा दूध साप का होता दूध साप का कौन है पीता रे बतारी मेरी बेहना दूध साप का पिये भूत जिसका मन में रहना मुझे अकड़ी सिर्पै पगड़ी हाथ में डंडा नामी उनका चुआ मरे मौत बिन बांग न पाए पानी कहा हमारा रक्षक स्वामी क्यों ना है वो आता क्यों ना है वो आता क्यों ना है वो आता ऐसा स्वामी ऐसा रक्षक आया रिभया आया आहां आया रिभया आया लगता नारायन नर्बन कर धर्ती पर है आया राजमहल की गज्जी छोड़ी खुटिया को अपनाया तीन हात की दे तीन लोक में चाया आया महान स्वाही आया आजमहत्माया जई रोशमी लेकर आया पुझी आला फेलाया बंदे हम लोग आंगे नहीं जा सकते सब्सक्सित बताने का धन्यवाद,Very we will. अच्छा नहीं हो гораздо आप अपना काम करेंगे हम अपना काम करेंगे ली विल्योयव भीर है और भर नगा दो और शु़ार लोग रिखा बाईयों, महत्मा गांदी के नाम पर दारू पीना छोड़ दो, दारू पीने से तुम लोगं का बहुत नुक्सान होता, तुम्हारी बुरी आदत के उपर अंग्रेजी सरकार आगे बढ़ रही, तुम लोगं का शोशन कर रही है, तुम्हारे बच्चे के पेट में खाने को कप्डा नहीं है, तुम्हारी अग्रत के पास पहने को कप्डा नहीं है, फिर भी तुम लोगं का लोगं के रहे, तुम्हारो पीने आएगा, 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 तुम्हारो पी जो नँद दिर अंपट। जलदी उत्रो, जलदी उत्रो, निकलो भार अरे, ये कान लोगे छोड़ती है? ये बेडा गाट है मगर कानता पूरा दो उस्तर रहा है तो लोगा ये ही सजा है, यहां से पैदल जाओ अरे, सुनो, रुको अपे क्या करेंगे, रंगा मा? पैदल जाओंगे, और क्या? ये जंगल में बहुत जानवरा कोई बात ने, जोड़ जोड़ से गाना गाओंगे जानवर खुदी इज भाग जाओंगे रदना शुरू करो ऐसा स्वामी, ऐसा रक्षक आया, रे भाया, आया लगता नारायन दर बनकर धरती पर है आया राज महल की गद्दी छोड़ी कुटिया को अपनाया कुटिया को अपनाया तीन हात की देह है उसकी तीन लोक में चाया आया महानस्वामी आया, आज महात्मा आया नई रोशनी लेकर आया, उजियाला पहलाए आया, उजियाला पहलाए उसके बाद हम योड़तां बहुत दिनों तक दारु के अड़े पर धरना दिये कोई भी गाहाँवाला सरकार को टैकस नहीं दिये जून का मैना निकल गया, हम लोगा सरकार को टेकस नहीं दिये, उसके बाद जो होना था वही चुआ शिदया एक दिन क्या हुआ गंगा मात के बाद? बाकी लोगा किदर रहें? जो जगे नकी की, जो जगे नकी की यह थी, वहीं चिंतिजार कर रहें अच्छा, तो फिर चलो अगर किसी को तो बताना ना के कमेटी के लोगां भी जा रहें कलकु जब हम लोग नहीं रहेंगे तो होता क्या सोचें बुल्दीस हमको पकड़ने से पहले, हम लोगा यहां से निकल जाएं तो ज्यादा अच्छा हाँ, रतना समाल लेंगी औरतों को, औरती मया हरी जनों को, चलो हम लोगां चलते हैं सुनो, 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 कांतापूर के सब लोगो ध्यान से सुनो, सरकार कांतापूर के लोगों को नोटीज देती है कि सरकार के खिलाफ टैक्सना भरने के कारण विद्रोग करने वालों की जमीन जायदात लिलाम कर दी जाएगी इसके बाद अपनी जमीन पर उनका कोई हक नहीं रहेगा आम लिलाम दो दिन बाद किया जाएगा सुनो सुनो सब र глत कर दो हैंगे दो और शेंगे यह ड estos पूहार बोलकर पूछेंगे प्रचक इसकी पंडू करने सब्सेंस आसरली को को गया है अब हमकूद घ्ली देत ही मैंने माधर शर्ष मुझे मालम था ऐसा होगा बोलके अब हम क्या करेंगे हम लोग रतना की जाएंगी वो इच हमको बतलाएंगी अभी हमारे खेट भी ले ले लेंगे ता हम क्या करेंगे रतना से जाकर बात करेंगे वो इच बताएंगी चलो चलो इसलिए कारवार कांगरेस कमीटी न फैसला रत्ना, क्या बात है गंगमा, सरकार हम लोगा की जमीन को बेच रहे है और तब पूछ रहे हैं क्या करना है बोलके डरने के बात नहीं है गंगमा, जमीन निला होने के बात मालूम थी इसलिए पटेल और अंगमा छुप गए है, वो लोगा लड़ने के तयारी कर रहे है इनसे मिलो, इनों भी शहर से आये हैं, हमारी मदद के वास्ते नहीं क्या शंकर? हो बैना, हमारे साथ बहुत से लोगा आएंगे सरकार हमसे डरती है, हजारों लोग सरकार के खिलाप देश भर में लड़ रहे है कोर्ट, कछेरी, स्कूल, कालेज, बैंक, सब बंद हैं, डरने की कोई बात नहीं, हम सब सरकार के खिलाप एक है पहले सतिनारान की पूजा करेंगे, उसके बाद एक जुलूस निकालेंगे, और जुलूस में ही जमीन जो निलाम हो रही है, उसके सामने धरना करेंगे लेकिन रतना अगर हम लोग वहाँ पोचे वहाँ के तुमें चल रहा है शैसली, बहुत से लोगा आके हैं, उन में से कुछ लोगा तो भटा के तरफ बाले कते राक्षास एस्टेट के कुलियों को हमारे जमीना में कटाव करने को बोली देया, सब गया, हमारी फसल, हमारी जमीन नंजमा, हमें भी लड़ना है, तुम सब लोगा तयार? हाँ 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 तो चलो चलो अल्यके आँ प्रेंसे ने और क्या वबश्री सत्यना वाइन भगवाण की बहू हाँ प्रें मत्नाए बगवान की तो तो को जातेें तुम लोगा? जहां भगवान को लिजाते उदहऱिच मैं तेरु की समझाता दोश साल कड़ी अंदर रकड़ जाएंगी दू बोलो शरी सत्यनारायन भगवान की वालो प्रेम से हरे नागावन की श्री सत्या नारायन बGUगवान की श्रीशत नलाइन ब cynicalाने की श्री का बदो प्रेम सेहरे प्रेम से हरे, बोलो श्री सत्य नाराइन बगवान की जाए, बोलो प्रेम से हरे, बोलो श्री सत्य नाराइन बगवान की जाए, बोलो प्रेम से हरे, प्रेम से हरे, बोलो प्रेम से हरे, प्रेम से हरे, प्रेम से हरे, बोलो प्रेम से हरे, बोलो प्रेम से हरे, बोलो प्रेम से ह ने चलो चलो जब चलो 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 राचना कर राचना तुम वासुदेव को लेकर ऐसे की पुर्कुलियों को लेकर आप हाँ पहुंचो जल्दी करो जल्दी चलो चलो बारिया मातमा गांधी की इनकिलाफ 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 तुम लोग आगे मत बढ़ो, बरनाम गोली से उडा देंगे आप इनसा बादी है तुम खेत के सरद नहीं आ सकते यह खेत हमारे है यह खेत बिग गए सवर भाय साथ यह धरती हमारी तुम भी हमारे हम सब भारात माता के बच्चे हैं मैं तापको आखरी बार बोलता हू अब लोग आगे नहीं बढ़ सकते बरनाम गोली चला दूँगा आगे बाता है आ गора! आगाँ़ बाता इलाँडो रिrekिनावर झाँडो बाता! वकशरूila ala! वकशरू Étगuso वकशरू ड्यवडो वकशरू बाँडो बड़ जीचारू याभ जाभ जाँ जाँग जाँ? . . . . . . मारा कौ अंद da का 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 सबस्टें अ का हमन वहा हमने आड रका सब कुछ चला गेती हुए है कुछ भी आंग्रेजी सरकार के हाता में ना पड़े ऐसा इस करते है चलो सब्सक्राइब करें क्या हुआ फिर जाएब फिर दोड़े में यह गाओ छोड़के मैसूल इलाके के कासी पुरा गाओं में रहने कुछ लिगए कितने दर्द बरी कानी है ने दूसरों का क्या हुआ सीनू को जेल हो गई और रंगम्मा, रतना, मुर्तिअप्पा को भी जेल हो गई बाद में छे मैने के बाद उन लोगों कुछ उटकारा मिल गया रतना, रंगम्मा मेरे सहाथ आकर के कासी पुरा में ही रहने लगे उन्हें मैंने को बताया कि बहुत जुलम किये सरकार ने उनके साथ जेल में बहुत सताय उन्हें पर वो लोग हारे नहीं वो बोले कि गांदीजी लाट साब के साथ समझोता किये और सारे कैदियों को चुटकारा दिला दिये पर मूर्ति अप्पा इस फैसले से खुस नहीं थे मूर्ति अप्पा कहने लगे कि ये लाल मूखे बंदर गांदीजी के साथ धोका किये करके वो वापस बंबई को चले गया नहरू जी भी आहिंसा में ही विस्वास करते है पर वो ये कहते सिदया कि सबको बरोबर का हक मिलना चाहिए ये बात भी सही है हाँ सही है पर सिदया मैं गांदी जी कीछ तरफ हूँ बैन तुने अपना सब कुछ खोधिया फिर भी कही को महत्मा गांदी के साथ है तू गांदी जी हमारे मुलक में स्वराज लाएंगे उसके लिए इस चीजा तो क्या मेरी जान भी छली जाती तो कोई फिकर नहीं बैन यही वो बक्सा है ना तो ने मेरी बहुत मदद करी सिदया चलो बहन अन्यारा होने से पहले हमें कारवार पहुचना है बहन हमें देर हो रही है चलो लिए 1930 हमारे लिए बहुत अद्भुत वर्ष था और गांधी जी ने अपने जादूई स्पर्ष से जैसे देश का नक्षा ही बदल दिया हालां कि कोई इतना बेवकूफ नहीं था कि समझ बैठे कि हमने अंग्रेजों पर पूरी तरह विजय पाली हमारे उत्साह का तालुक अंग्रेज सरकार से खास था भी नहीं हमें नास था अपने अवाम पर अपनी औरतों पर अपने बच्चों और नौजवानों पर जिन्हों ने आंदोलन में इतना शानदार भाग लिया ये एक मुहानी फतेह थी जो किसी भी दौर में किसी भी कौम के लिए बेहत कीमती होती है खासतोर से हमारी जैसी शोशित और दबी हुई कौम और हम फिकर मन थे कि कहीं ये फते भी हमसे छिन न जाए हिरन्य गरबात समवर्त ताग्रेब भूतस्य जातब पतिले कासी सदाधार प्रतिविम जा मुतेमाम कस्मे देवा यह विशा विदेम वह था हिरन्य गरबस रिष्टी से पहले विद्यमान वही तो सारे भूत जात का स्वामी महान जो है अस्तित्वमान धर्ती आसमान दारण कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदे कर जिसके बल पर दे जो मैं है अंबर पृध्वी हरी भरी सापित स्वर्ग और सूरज भी स्थिर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदे कर गर्भ में अपने अगनी दारण कर पैदा कर व्यापा था जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्रान बन कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदे कर ओ स्रिष्टि निर्माता स्वर्गर चेता पूर्वज रक्षाकर सद्य दर्म पालक अतुल जल नियामक रक्षाकर पहली है दिशाए बाहु जैसी उसकी सब में सब पर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर ऐसे ही देवता की उपास ना करें हम हविदेकर